स्वागत, अभिनंदन। एक ऐसी जानकारी जो पुराणों पे आधारित है, Mahabharata में जो दिया गया है उसका सही अर्थ न कर पाने के कारण कर्ण के बारे में बहुत सारे लोग कहते हैं कि कर्ण कान से पैदा हुआ था। कर्ण कान से पैदा हुआ था। ये एक अव्यवहारिक बात है, ये अतथ्यपूर्ण है। तो इसके कर्ण के जन्म के पीछे का राज क्या है, क्या है राज या रहस्य? इस पर एक आपको एक ऐसी सटीक जानकारी दूंगा जो सनातन धर्म से जुड़े हुए हैं, जो हिंदू धर्म को बिलोंग करते हैं, उन लोगों को एक ऐसी जानकारी दूंगा जो बहुत कम लोगों ने सुना होगा या देखा होगा। क्या रहस्य था? क्या सच में कान से जन्म हुआ था? क्या कान से जन्म हो सकता है क्या? इस बारे में आइए चलते हैं, कुछ समीक्षा की जाए। सबसे पहले कहानी वहां से शुरू होती है कि एक बार Kunti जब किशोर अवस्था में थी तो Durvasa जी उनके प्रसाद पे उनके महल में पधारे और कुछ दिन जो उनका राज मंदिर था या राज वाटिका थी वहाँ पर उन्होंने एकांतवास किया, साधना किया। उनकी सेवा में ये बालिका Kunti जो किशोरी थी, इनको उनकी सेवा में रखा गया। सेवा का अर्थ उनको जो भी ज़रूरत होती थी, जैसे कि भोजन बनाना है या फिर जो है कोई फलार कराना है या पुष्प चुनना है साधना के लिए या पूजा के लिए, क्योंकि Durvasa बहुत बड़े एक तांत्रिक और मांत्रिक तपस्वी रहे हैं, बड़े क्रोधी रहे हैं। तो एक पवित्र किशोर बालिका को, किशोरी को उनकी सेवा में लगाया गया ताकि कोई बाधा उत्पन्न ना हो उनकी साधना में और उस वजह से वो कुपित ना हो जाए, उनकी साधना भंग ना हो जाए। जब साधना पूरी हो गई Durvasa जी की, तो उन्होंने प्रसन्न होकर एक मंत्र बताया। तो मंत्र उन्होंने बताया कि किसी भी देवता को कैसे आकर्षित किया जाए। एक आकर्षण मंत्र बताया कि जिस पुरुष को तुम चाहोगे उसको आप आकर्षित कर सकते हैं। ये लॉजिकली बात कह रहा हूँ आपसे, ये तंत्र मंत्र में ऐसा होता है। तो उन्होंने एक वशीकरण का मंत्र दिया Kunti जी को एकांत में। Kunti जी जब उस पर जब कर रही थी, सिद्ध कर लिया उसको, तो एक बार उन्होंने एकांत में उस आवाहन किया सूर्य का। सूर्य, अब बहुत सारे लोग कहते हैं ये जो बादलों में सूर्य है, जो आग का गोला है, उस सूर्य को आमंत्रित किया, आकर्षित किया अपने मंत्र बल से। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इलॉजिक है, क्योंकि हो ही नहीं सकता कि आग का गोला वहां उतर रहा है। ये पदार्थ है, ये भौतिक सूर्य है, एक जड़ है, एक आग का गोला है, ऐसा असंभव है। सूर्य नाम के एक राजा थे और बहुत सुंदर थे, बहुत शक्तिशाली थे। उनका उन्होंने आवाहन किया। कौतूहल बस जैसे बच्चों में होता है, ट्राई करके देखे, नई चीज़ें, विश्वास नहीं था, कौतूहल था, और उन्होंने आवाहन कर दिया। सच में वहां पर वो उपस्थित हो गए, खींचे चले आए, या फिर कहो प्रकट हो गए जादुई भाषा में। जब ऐसा हुआ तो Kunti घबरा गई। उन्होंने कहा, शर्मा गई, घबरा गए। सूर्य ने पूछा, क्यों हमें स्मरण किया, बताएं। वो घबरा गए, शर्मा गई, कुछ बोल नहीं पा रहे थे, ठिठक गई। तो उन्होंने कहा बस यूं ही। तो उन्होंने कहा मेरा आना यूं ही नहीं हो सकता, निरर्थक नहीं जाएगा, मैं तुम्हें एक संतान दूंगा। अब एक बात बताइए, Kunti को क्या संतान की जरूरत थी? संतान के लिए तो उन्होंने बुलाया नहीं था। यदि वो वास्तव में कोई देवता होते तो वो मानवों जैसी बात क्यों करते? क्यों दोगे? क्या Kunti ने मांगा था? क्या Kunti की उस समय की जरूरत थी संतान होना? कुंवारे होने पर उनका कुंवारत्व भंग करना जरूरी था? क्या वो आवश्यकता थी उस समय? क्या वो शादीशुदा थी? उनके कोई बच्चा नहीं हुआ था जो उनकी डिमांड थी? वो तो कौतूहलवश। लेकिन सूर्य ने, जो कि एक मानव ही थे, एक शक्तिशाली मानव, कुछ शक्तियों सिद्धि बल होगा उनके पास में, उन्होंने कहा नहीं पुत्र दूंगा। अब वो मना, अब वो बाध्य हो गए, भ्रमित हो गए, और उन्होंने उनके साथ में रमण किया, अर्थात सेक्स किया। सीधी सी बात है, मैं हिंदू धर्म, सनातन धर्म से बिलोंग करता हूँ, इसका मतलब ये नहीं है मैं झूठी सच्ची कहानियों पे भरोसा करूँ जिसका मजाक दूसरे लोग बनाए, कहीं कान से उत्पन्न हो सकता है। तो सूर्य ने उनके साथ में सेक्स किया और कहा मेरा वीर अमोघ है, इससे तुम्हें एक संतान की, एक शक्तिशाली संतान की प्राप्ति होगी और पुत्र की होगी।
अब बताओ क्या Kunti को जरूरत थी? ये बहुत सारे सवाल हैं। देवता तो ऐसा नहीं कर सकते, जो जरूरत है वो देना चाहिए, उसको क्या जरूरत थी? तो कहते हैं कर्ण से उत्पत्ति हुई। तो कर्ण माने ये कान से नहीं है, इसका एक पर्यायवाची भी है रेखा गणित में। कर्ण माने एक ऐसा स्थान, कर्ण एक ऐसा स्थान, वह रेखा जो किसी चतुर्भुज के तिरछे बल में पड़ने वाले आमने सामने बिंदुओं को मिलाती है और उस चतुर्भुज को दो त्रिभुजों में विभक्त करती है। ऐसे स्थान को वास्तु के अनुसार कर्ण स्थान कहते हैं, कर्ण प्रांत कहते हैं। वहां पर उनका चूंकि जन्म हुआ था उस स्थान पे, ऐसा स्थान था जो गुप्त स्थान था, जहां उनकी सहेलियों ने उनका जन्म कराया, वो एक कर्ण नाम का स्थान, माने जो मैंने अभी रेखा गणितीय भाषा बोली, ऐसा वास्तु के हिसाब से स्थान था, वहां उनका जन्म हुआ और उसका नाम रख गया कर्ण, क्योंकि कर्ण स्थान पे पैदा हुआ। पहले जो नाम रखे जाते थे किसी वृक्ष के नीचे हो गए, जैसे कि बहुत सारे बाबा लोग पीपल के वृक्ष के नीचे बैठ के तप कर रहे हैं तो पिपलेश्वर महाराज कह दिया। इसी प्रकार से कोई नीम के पेड़ के नीचे बैठ के साधना करने लगे तो उनको नीम करौली बाबा बोलने लगे। ठीक इसी प्रकार से कर्ण का जन्म इसी तरीके की एक ट्रायंगल त्रिभुजाकार गुप्त स्थान पे उनका जन्म कराया गया था, तो उस स्थान को कर्ण बोला गया है, कर्ण प्रांत, कर्ण स्थान। ये वाले कान नहीं हो ही नहीं सकता, ये लॉजिक है। तो ये है ऐसी जानकारी, यह है Kunti और सूर्य की एक अनैतिक गाथा, प्रेम गाथा, रोमांस गाथा, और कर्ण के जन्म का ये है एक हेतु और तथ्य परक जानकारी। ऐसी बहुत सारी जानकारी आप लोगों को समय समय पे दूंगा। यदि कोई आप लोग अपने हिसाब से कोई वीडियो या कोई बनवाना चाहते हैं किसी तथ्य पे, चाहे वो पौराणिक हो, वैदिक हो, मांत्रिक हो, तांत्रिक हो, योगिक हो, सेक्सुअल हो, किसी भी सूत्र पे आप, किसी भी बिंदु पे आप कुछ जानना चाहते हैं एक नए ढंग से, उपयोगी ढंग से, तो मैं आपकी सेवा के लिए तत्पर हूँ। कमेंट करें, जानकारी को आगे बढ़ाएं ताकि जो हिंदू समाज में कुरीतियाँ हैं वो खत्म हो।
कार्बन आ गया और बारिश हुई ना।